हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है थर्टी जनवरी 2022, कल मंडे थर्टी फर्स्ट जनवरी से एक नया ट्रेडिंग वीक स्टार्ट होने जा रहा है। तो कल जब नौ बज के पंद्रह मिनट पे बाजार ओपन होगा तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा टोटल 12 शेयर जिसके अंदर आपका नज़र जरूर होना चाहिए, क्योंकि ये 12 शेयर में कुछ ना कुछ जरूर होगा, या तो बहुत ज़्यादा तेज़ी या तो बहुत ज़्यादा गिरावट, और इसके पीछे प्रॉपर रीज़न भी है। तो चलिए देख लेते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सा शेयर के ऊपर मैं आपको सिर्फ और सिर्फ नज़र रखने का रिकमेंड कर रहा हूँ। कोई भी शेयर बाई सेल करने का वो आपके ऊपर है, बट नज़र जरूर रखना ये सारे शेयर के अंदर। तो सबसे पहला शेयर है हमारी लिस्ट में एक बहुत ही शानदार and market leader company Vedanta limited, जो कि लास्ट टाइम हमने देखा था कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था लास्ट डे, और कंपनी का रिजल्ट दोस्तों इस बार बहुत ही शानदार आया था। मतलब अगर हम बात करें कंपनी का नेट प्रॉफिट के अंदर भी एंड उसके साथ साथ कंपनी का जो नेट रेवेन्यू मतलब टोटल रेवेन्यू, जिसके ऊपर भी हमें काफ़ी शानदार हमें जंप देखने को मिला। अब देखना ही है कि कल जब बाजार ओपन होगा तो कैसा रिस्पॉन्स आता है वेदांता की शेयर के अंदर। लास्ट डे भी हमने देखा था कि शेयर के अंदर काफ़ी तेज़ी देखने को मिला था बीच में, उसके बाद लगभग एक डेढ़ बजे के बाद से मार्केट के अंदर भी थोड़ा बहुत हमें गिरावट देखने को मिला एंड वेदांता का शेयर भी ऑलमोस्ट फ्लैट में आके क्लोजिंग दिया। एक महीने पे कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं हुआ। तो मेटल सेक्टर का कंपनी दोस्तों ये थोड़ा सा वॉलेटाइल चलता है, तो ये भी आपके दिमाग में होना चाहिए। खैर यहाँ पे आपको नजर रखने का सलाह देता हूँ। नेक्स्ट शेयर दोस्तों हमारी लिस्ट में है इन्फो एज। इन्फो एज की अगर हम बात करें, इन्फो एज का रिजल्ट इस बार दोस्तों ईयर ऑन ईयर पे बहुत ही शानदार आया, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे हमें थोड़ा बहुत गिरावट भी देखने को मिला। लास्ट कुछ टाइम से इन्फो एज के अंदर बहुत ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिला था। कुछ दिन पहले शेयर जहां पे साढ़े पाँच हज़ार के ऊपर काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नजर आ रहा था, वही देखिए लास्ट एक हफ्ते के भीतर भीतर शेयर पहुंच गया लगभग चार हज़ार पाँच सौ रुपये यानी साढ़े चार हज़ार रुपये का लेवल ब्रेक करके नीचे। तो लास्ट डे कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था और रिजल्ट तो दोस्तों काफ़ी शानदार आया था। यहाँ पे आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर पे कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार था। तो डेफिनेटली अब देखना यह है कि कल कैसा इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है शेयर के अंदर। तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना यहाँ पे जो जो शेयर मैं आपको रिकमेंड करूंगा नजर रखने के लिए कि कौन कौन सा शेयर तेजी होगा, कौन कौन सा शेयर गिरावट होगा। नेक्स्ट शेयर है हमारी लिस्ट में I D F C first bank. I D F C first bank का रिजल्ट भी दोस्तों लास्ट डे आउट हुआ था और कंपनी का रिजल्ट इस बार मतलब बैंक का रिजल्ट इस बार बहुत ही शानदार आया। अगर आप देखोगे दोस्तों नेट प्रॉफिट के अंदर लगभग 117% का जंप देखने को मिला, मतलब आप पकड़ लीजिए कि सीधा सीधा डबल हो गया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो डेफिनेटली दोस्तों अब देखना ही है कि कल इसका इंपैक्ट हमें कैसे देखने को मिलता है। होपफुली अच्छा ही इंपैक्ट आएगा। तो लास्ट एक महीने की अगर हम बात करें कोई बहुत बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिला, बल्कि छः महीने की या एक साल की बात करें तो शेयर के अंदर एक फ्लैट मूवमेंट हमें देखने को मिला। तो अगर हम बात करें कंपनी की जो बैंक का इशू चल रहा था वो था एनपीए को लेके, जो कि हमने देखा था क्वार्टर टू में भी एनपीए बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो शेयर के अंदर भी हमें गिरावट नजर आया था। तो डेफिनेटली अब देखना यह है कि कल बाजार इसको कैसा रिस्पॉन्स करता है। नेक्स्ट शेयर दोस्तों हमारी लिस्ट में है रिलैक्सो फुटवेयर। इसके ऊपर मैं आज की डेट में एक ऑलरेडी इंडिविजुअली एक वीडियो भी पोस्ट किया कि अगर कल गिरता है, क्योंकि कंपनी का रिजल्ट अगर हम बात करें दोस्तों बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग आया, जो कि लास्ट डे ही आया था कंपनी का रिजल्ट एंड उसके साथ साथ दोस्तों हमें गिरावट नजर आया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे।
तो रिलैक्सो फुटवेयर जो कि लास्ट एक महीने से इसके अंदर भी हमें काफ़ी गिरावट देखने को मिला, जहाँ पे शेयर पहुंच गया था ऊपर की तरफ, अगर हम बात करें तो लगभग 1350 के आसपास, वहीं से शेयर ऑलमोस्ट यहाँ पे 6% के आसपास गिरा है। तो इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है यानी 1200 से लेकर 1250, जो कि लास्ट टाइम भी हमने देखा था, इसी लेवल के ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हो सपोर्ट मिला था, इसी लेवल के ऊपर ही लास्ट डे ट्रेड कर रहा था। अगर इसके अंदर फर्दर गिरावट होता है तो काफ़ी नीचे तक जा सकता है। एनीवे अब वो तो हमें कल बाजार ओपन होने के बाद ही पता चलेगा। खैर यहाँ पे ये सारे शेयर के ऊपर आप नज़र जरूर रखना। नेक्स्ट शेयर दोस्तों यहाँ पे हमारे लिस्ट में डिक्सॉन टेक्नोलॉजी। डिक्सॉन का शेयर भी दोस्तों इस बार कुछ खास कंपनी का रिजल्ट नहीं आउट हुआ, जो कि लास्ट डे इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ। फ्राइडे के दिन जब मार्केट क्लोज हो गया था उसके उसी दिन यह कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था मार्केट क्लोज होने हो जाने के बाद। एंड कंपनी का रिजल्ट दोस्तों चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें चाहे ईयर ऑन ईयर की बात करें, दोनों ही सेगमेंट पे हमें गिरावट नजर आया, वो भी काफ़ी ज़्यादा। तो डेफिनेटली डिक्सॉन टेक्नोलॉजी के ऊपर भी हम सभी का नजर आएगा कल की डेट पे। हो सकता है कि इसके अंदर भी हमें करेक्शन देखने को मिले रिलैक्सो फुटवेयर की जैसा। अब करेक्शन कहाँ तक हो सकता है ये किसी को नहीं मालूम। जब मेजर सपोर्ट लेवल है वो है चार हज़ार रुपये का लेवल, अगर वो लेवल ब्रेक हो गया तो डेफिनेटली साढ़े तीन हज़ार की तरफ जा सकता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट शेयर क्या है, बट उसके पहले वीडियो अभी तक अच्छा लगा समझ आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। नेक्स्ट शेयर है दोस्तों, यहाँ पे मैं wipro बोल रहा हूँ, बट एक्चुअली यहाँ पे पूरा का पूरा आईटी सेक्टर के ऊपर मैं नजर रखने का सलाह दे रहा हूँ, क्योंकि लास्ट कुछ टाइम से अगर जो कोई सेक्टर गिरा है वो है आईटी सेक्टर, मतलब सबसे ज़्यादा गिरने वाला सेक्टर था IT sector. And last day Friday के दिन हमें थोड़ा बहुत रिकवरी भी देखने को मिला आईटी सेक्टर के अंदर। स्पेशली देखिए wipro का शेयर जहाँ पे पहुंच गया था लगभग साढ़े पाँच सौ रुपये का लेवल नीचे ब्रेक करके, तो लास्ट डे में हमने देखा था लगभग 560 के ऊपर जाने की कोशिश भी किया था। उसके बाद मार्केट के अंदर ही अगर गिरावट रहा तो डेफिनेटली इसके अंदर भी हमें थोड़ा बहुत नीचे आके डेढ़ परसेंट के करीब तेजी के साथ क्लोजिंग था। तो कल सिर्फ और सिर्फ wipro नहीं, पूरा का पूरा आईटी सेक्टर के ऊपर भी हम सभी का नजर रहेगा। नेक्स्ट शेयर यहाँ पे आपके सामने टाटा पावर। अब टाटा पावर का दोस्तों इंपॉर्टेंट रोल है अपकमिंग दो कंटिन्यूअस Trading वीक पे। एक तो हो गया जो नेक्स्ट Trading वीक है उस पर कंपनी का रिजल्ट आउट होगा नाइन्थ फेब को। उसके साथ साथ दोस्तों बजट में बहुत ही ज़्यादा हॉट stock होने जा रहा है टाटा पावर। हर एक ब्रोकरेज कंपनी, हर एक एक्सपर्ट्स का फेवरेट stock है बजट के दौरान टाटा पावर। और लास्ट कुछ टाइम से भी हमने देखा था कि टाटा पावर का बैड लक बहुत ही खराब है। एक्चुअली देखा जाए तो ये ब्रेकआउट हो जाता, अगर मार्केट लास्ट एक हफ्ते से नहीं गिरता तो इसके अंदर ब्रेकआउट आ जाता। आप देख सकते हो बहुत बार कोशिश किया था, बट क्या करे यहाँ पे मार्केट के अंदर अगर क्या मतलब गिरावट हमें देखने को मिला तो डेफिनेटली शेयर के अंदर भी गिरावट होगा ही। तो लास्ट डे भी हमने देखा था ये कोशिश किया था ऊपर की तरफ ब्रेकआउट का, बट देखना यह कि टाटा पावर का शेयर अब कैसा रिस्पॉन्स आता है कल की डेट पे। अगर मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत भी रिकवरी देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली इसके अंदर ब्रेकआउट आ जाएगा, तो इसके ऊपर भी हम सभी का नज़र होना जरूर चाहिए। भारती एयरटेल दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गूगल ने भारती एयरटेल के अंदर काफ़ी ह्यूज इन्वेस्टमेंट करने का डिसीजन लिया। यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि मार्केट बंद हो जाने के बाद फ्राइडे के दिन का ये न्यूज़ है, लगभग वन बिलियन डॉलर का अलग अलग प्रोसीड्योर के थ्रू यहाँ पे टोटल इन्वेस्ट करेगा भारती एयरटेल के थ्रू। तो इसका इंपैक्ट तो डेफिनेटली पॉजिटिव आने का ही चांस सबसे ज़्यादा है, क्योंकि भारती एयरटेल की अगर हम बात करें फाइव जी के ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है, तो गूगल जैसे बड़े एक कंपनी यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा है, मल्टीनेशनल एक कंपनी, तो डेफिनेटली उसके इंपैक्ट हमें पॉजिटिव आने का ही चांस है। अगर हम बात करें तो ये शेयर के अंदर भी लास्ट एक महीने पे कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं था, इवन छः महीने पे भी कोई बहुत बड़ा गिरावट हमें देखने को नहीं मिला।
नेक्स्ट शेयर है यहाँ पे हमारे लिस्ट में नवीन फ्लोरिन। तो नवीन फ्लोरिन का रिजल्ट दोस्तों अपकमिंग Trading वीक पे आउट होने जा रहा है। केमिकल सेक्टर का एक बहुत ही शानदार कंपनी जो कि एक महीने पे थोड़ा बहुत हमें गिरावट देखने को मिला, लगभग आठ नौ परसेंट के करीब। छः महीने की बात करें पॉजिटिव देखने को मिला, एक साल की बात करें तो काफ़ी शानदार रिटर्न देखने को मिला। कंपनी का रिटर्न्स का प्रोफाइल बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हो जब से लिस्ट हो तब से लेकर आज तक बढ़िया रिटर्न दिया। तो इसके ऊपर भी हम सभी का नजर आएगा, कंपनी का अपकमिंग Trading वीक पे रिजल्ट आउट होने जा रहा है। नेक्स्ट शेयर हमारे लिस्ट में है भारत पेट्रोलियम यानी बीपीसीएल। ठीक same to same Navin fluorine की तरह भारत पेट्रोलियम यानी बीपीसीएल का रिजल्ट दोस्तों कल, मैं इसका अपडेट मैं आपको दे दूंगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मैं बार-बार बोल रहा हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करना यानी दबा देना। कभी-कभी टेक्निकल इशू की वजह से नहीं आता है नोटिफिकेशन, तो जिसके कारण मैं बार-बार बोलता हूँ कि रात में, ठीक है, सोने से पहले एक बार बस आप चेक कर लेना कि कौन-कौन सा वीडियो अपलोड किया हूँ, ठीक है। तो बीपीसीएल का रिजल्ट दोस्तों कल इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, इसके ऊपर अपडेट मैं आपको कल ही दे दूंगा। तो फिलहाल अगर हम बात करें एक महीने पे इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा गिरावट हमें तो देखने को नहीं मिला, ऑलमोस्ट फ्लैट, बट हाँ छः महीने पे इसके अंदर कंटिन्यूअस गिरावट हमें देखने को मिला था। तो इसके ऊपर भी हम सभी का नजर आएगा कल की डेट पे। नेक्स्ट शेयर पे चलेंगे टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स का भी दोस्तों कल क्वार्टरली रिजल्ट आउट होगा, इसके ऊपर भी अपडेट आपको मिल जाएगा। लास्ट डे टाटा पावर की तरह इसके अंदर भी एक फ्रेश ब्रेकआउट आने का चांस था, इवन ब्रेकआउट आया भी था, पचास पाँच पाँच सौ रुपये के ऊपर शेयर पहुंचा भी था, बट अनफॉर्चुनेटली फिर से नीचे आके क्लोजिंग दिया। तो इसके ऊपर भी दोस्तों हम सभी का नजर आएगा कल यानी टुमारो। चलिए देखते हैं लास्ट एंड फाइनल शेयर हमारे लिस्ट में है केपीआईटी। जी हाँ दोस्तों, आईटी सेक्टर का एक बहुत ही दमदार कंपनी जो कि लगातार मल्टी बैगर रिटर्न दिया लास्ट एक डेढ़ साल के भीतर। इवन मैं तो बहुत पहले से इसके अंदर रिकमेंड किया था। तो केपीआईटी का शेयर दोस्तों लगभग आठ सौ रुपये का लेवल टच करने के बाद काफ़ी ज़्यादा करेक्शन देखने को मिला, क्योंकि आईटी सेक्टर के ऊपर ही करेक्शन था। तो बेसिकली केपीआईटी का भी कल रिजल्ट आउट होगा, इसके ऊपर भी आपको अपडेट मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना एंड यहाँ पे ये सारे शेयर के ऊपर आप नज़र जरूर रखना। खरीदारी करना ना करना वो आपके ऊपर है, यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ नज़र रखने का रिकमेंड कर रहा हूँ। तो वीडियो के पॉइंट अप करता हूँ, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।